Hi friends, welcome to my channel. Friends, मैं आज आपको kalanchoeplants जो है वो मैं दिखाऊंगी, जो मेरे तरह आपकी भी kalanchoeplants का हो गया है। तो मैं जो फॉलो कर रही हूँ आप भी वैसा कर सकते हैं। और कुछ ही दिन पहले देख सकते थे आप, बहुत ही भरा भरा सा फ्लावर्स <coughs> इसमें शो कर रहे थे, लेकिन फ़िलहाल सारे फ्लावर्स जो है वो मुरझा चुके हैं। जब बारिश आई उस दिन से तो बहुत जल्दी ही मुरझा गई है, वरना और रहते हैं। तो इस प्लांट्स को जो है ऊपर से पानी इसे नहीं चाहिए, हमें डायरेक्ट मिट्टी में ही डालना है। तो पानी लगते ही इसके फ्लावर जो है बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, नहीं तो ये इसकी फ्लावर जो है बहुत दिन तक अच्छे से खिले हुए से रहते हैं। इसमें तो बहुत कलर्स आते हैं, ये देसी और ये वेरीगेटेड हाइब्रिड सभी इसमें आते हैं। तो मैं मेरे पास भी कुछ कलर्स हैं, ये आप देख सकते हैं। छोटे छोटे डब्बे में, बॉटल्स में मैंने मई जून में इसको लगाया हुआ था, क्योंकि उस टाइम जो है मेरे मेन मदर प्लांट्स जो थी वो बहुत ही लगी सी हो गई थी और ख़राब होने लगी थी। तब मैंने उसके सारे कटिंग्स लेकर सभी जगह पर मैंने लगाना स्टार्ट किया था। बहुत ही अच्छी सी ये लग गए थे। तो उसी चलते इसका क्या हुआ, जल्दी जल्दी से इसमें फ्लावर्स आने लगे थे। तो इस बार देखिए जल्दी से फ्लावर्स भी आ गए और ये मुरझा गए हैं। तो इसको मैं सेकंड इसके फ्लावर्स के लिए जो है मैं इसको रेडी कर रही हूँ। तो उसके लिए पहले जो मैं थोड़ी सी ये मुरझाए हुए फ्लावर्स जो है वो कट करूँगी। और इसे लगाना आसान है, इसे केयर करना बहुत आसान है। ये छोटी से छोटे पॉट्स में, ऐसे बॉटल्स में देख सकते हैं आप, लग, लगता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने सभी इसमें कट किया है, तो नए नए पत्ते यहाँ जो है नेक्स्ट इसमें आ रहे हैं। तो मैंने कट करना लेट कर दिया था, तो फ्लावर्स इस तरह से आ रहे हैं। जो मैं अभी उसको हाथ में लिया था वो ही मेरा मदर प्लांट्स थे, तो उसको मैं अभी बाद में आपको दिखा देती हूँ। अभी फ़िलहाल यहाँ पर भी बहुत सारे ऐसे हैं, उन फ्लावर्स को मैं निकालूंगी। ऑरेंज, वाइट, पिंक, येलो और देसी वाला रेड। तो इसमें बहुत सारे ऐसे कलर्स जो है मैंने लास्ट ईयर से इन्हें संभाला हुआ है। तो बहुत ही अच्छी प्लांट मुझे लगती है, विंटर में बहुत ही प्यारे से खिले हुए रहते हैं। इनमें एक बार फ्लावर आकर बंद नहीं होता है, पूरे विंटर तक ये फ्लावरिंग करता रहता है। तो उसके लिए हमें थोड़ी सी केयर करनी पड़ती है। फ़िलहाल इसमें एक प्लांट उग कर आई थी, मैं इसे निकालने के लिए सोच रही हूँ, क्योंकि बालसम जो है इस टाइम नहीं आता है। बर्ड्स बने हुए हैं, देखते हैं अगर रहता है तो रहने देंगे, नहीं तो निकाल दूँगी मैं। तो फ़िलहाल मैंने सभी ही इसमें मुरझाए हुए फ्लावर जो है वो निकाल दिया है फ्रेंड्स।
तो आप भी जो है इस तरह से फ्लावरिंग का टाइम है। कुछ की यहाँ तो अभी फ्लावर हो रही है। मेरे यहाँ भी फ्लावर्स बहुत दिन पहले स्टार्ट हो गए थे, तो अभी बीच में बारिश भी हो गई तो इसका हालत इस तरह हो गए हैं। तो फ्रेंड्स ये है मदर प्लांट। तो इस तरह जो आप देख रहे हैं इस तरह आ, उस टाइम भी ऐसे ही हो रहा था, प्लांट सूखने लगे था मेरा, तो उसके लिए ही मैंने सारे कटिंग जो है वो अलग अलग लगा लिया था। तो इसमें रहने दिया था, इसमें भी कुछ चल रहे थे, फ़िलहाल इसमें ऐसे ही हालत हो रही है। तो देखिए मैंने सारे इसको कटिंग्स को निकालूंगी यहाँ पर। अभी कटिंग्स लगाना टाइम नहीं है फ्रेंड्स, आप नर्सरी से प्लांट्स बाय कर सकते हैं। अगर मेरे यहाँ कुछ इस तरह का प्रॉब्लम है तो मैं इसका कटिंग जो है अभी ग्रो करूँगी ये सबको। तो इस तरह से अभी कुछ मैं रहने दूँगी, तो कुछ सूखता है तो साइड से और कुछ ग्रो हो रहा है उसमें। तो इसके लिए देखिए मैंने पॉट मिक्स बहुत दिन पहले इसमें बना के रखी हुई है। जो प्लांट्स मेरे सूखे हुए थे उसके बाद मैंने इसका मिट्टी को थोड़ा सा धूप दिखाकर नीचे थोड़ा सा मैंने वेस्ट डालकर ऊपर से मैंने मिट्टी भर कर रेडी कर दिया था। और ये बहुत दिन हो गए, कम से कम डेढ़ महीना हो गया है फ्रेंड्स, इसमें मैंने कोई भी पौधा नहीं लगाया है। अच्छी सॉइल है ये, इतना दिन ये रेस्ट भी ले चुका है, तो अभी नीचे भी कंपोस्ट इसका रेडी हो रहा है, तो उसका लगभग रेडी हो चुका है। तो ऊपर से मैं थोड़ी सी गोट मैन्योर दे रही हूँ और थोड़ी सी मैं सरसों का पाउडर भी डाल दूँगी इसमें। बाद में मैं थोड़ी सी इसमें liquidfertilizer भी ऐड कर दूँगी, धीरे धीरे, अभी नहीं, कुछ दिन के बाद। तो मैंने इस तरह का वेल ड्रेन सॉइल जो है प्रिपेयर कर लिया है, तो इसी में मैं कटिंग लगा अभी कटिंग लगा लेंगे तो एक महीने तक ये स्टैंड हो पाएगा, तो उसके बाद ही अगर हो सकता है तो फ्लावरिंग कर देगा। तो देखिए जहाँ पर सूखा हुआ था वो सब मैं नीचे से कट कर कर मैंने लगा रही हूँ। आप चाहे तो अलवेरा जेल में डिप कर कर भी लगा सकते हैं, इसमें जल्दी रूटिंग्स आते हैं। तो इसमें देखिए नीचे रूट्स भी है और साइड से न्यू ग्रोथ भी इसमें है, तो उस ग्रोथ को मैं ऊपर की तरह कर कर लगा लूँगी। तो इसमें भी रूट्स हैं, इसमें कुछ प्रॉब्लम हो गई है शायद। देखिए इसमें भी रूट्स है और ऊपर थोड़ी सी सूख रही है, नीचे से न्यू ग्रोथ हो रही है।
तो उसको मैं ऊपर ग्रो होने दूँगी। और इन्हें जो है फ्रेंड्स आप शेड में भी रख सकते हैं, फुल सनलाइट में भी रख सकते हैं। ये बस तीन चार घंटे का धूप ही ये kalanchoe plants जो है वो लेते हैं। ज़्यादा धूप अगर नहीं है आप बालकनी में भी इसे आराम से ग्रो कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं सारे कटिंग्स वगैरह मैं लगा ले रही हूँ। आज मैं आ, कट किया है तो इन सब में आज फर्टिलाइज़र भी देना है। तो फर्टिलाइज़र मैं कौन सा देती हूँ और क्या क्या डालती रहती हूँ वो सब मैं अभी मैं आपसे शेयर करती हूँ फ्रेंड्स, बने रहिएगा। तो चलिए ये सब कटिंग्स में लगा लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है केले के छिलके। बहुत दिन से मैंने इकट्ठा कर कर रखी है यहाँ पर, पूरे से पूरे ड्राई हो चुके हैं ये देखिए। तो इस तरह के मैंने बहुत बना के रखी हुई है, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी सी पॉट में बहुत मेरा जमा है इस तरह से। धूप में सुखा सुखा देती हूँ मैं इन सबको, बहुत क्रंची सा हो गए हैं। तो देखिए इस तरह से हाथ से ही अच्छे से क्रश हो रहे हैं। मैं थोड़ी सी पत्थर से और क्रश कर लूँगी। तो ये है चाय की पत्ती फ्रेंड्स, ये भी मैंने धूप में अच्छे से इसको सुखाने के लिए डाल दिया है। तो देखिए बहुत ही सूखने के बाद ये हम प्लांट्स में दे सकते हैं। अभी थोड़ी सी इसमें पानी गिर गया था तो नमी सा मुझे लग रहा है। अच्छे से ये सूखेगा तब मैं डाल दूँगी और इसे भी मैं बाद में यूज़ कर लूँगी। ये सब है जो रेडी कर कर मैं यूज़ करती हूँ, आपसे शेयर कर रही हूँ। मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि एक बार बता दें। तो देखिए नीचे बहुत सारी ऐसी मिट्टी की तरह ये बन चुकी है, क्योंकि ये बहुत दिन का है फ्रेंड्स, बहुत दिन से मैंने इनको सुखा के रखा हुआ है। ये बहुत सारे केले के छिलके हैं, सूखने के बाद बहुत कम लग रहे हैं ये। तो उसके बाद ये है friends goat manure. Goat manure को मैंने लिया है, बहुत पुराना सा गोट मेन्योर है ये। तो उसके बाद ये जो बड़ा वाला वाइट डब्बा है उसमें सरसों की पाउडर है, मस्टर्ड सीड्स की जो मैंने पाउडर आपसे बताई थी, उसको भी मैं पानी में डालकर यूज़ करूँगी। फ़िलहाल मैं आज जो है इन सबको रेडी कर कर रख रही हूँ। रेडी हुआ है जो वही मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। ये है गोट मेन्योर का टी, इसमें मैंने तीन दिन पहले ही भिगो भिगोया हुआ था इसमें। तो देखिए इस तरह से ये रेडी हो चुका है। आज मैं ये वाला इस्तेमाल करूँगी।
तो ये देखिए, गोट मैनर बहुत पुराना है, ये मिट्टी जैसा ये लग रहा है। तो इस तरह का ही आप liquidfertilizer बनाने के लिए यूज़ करिएगा। जो फ्रेश रहता है वो आप मिट्टी में डाल सकते हैं, तो मिट्टी में जल्दी से गल जाता है। तो ये वाला रेडी है। उसके बाद ये बनाना पील फर्टिलाइज़र जो है फ्रेंड्स, ये भी मेरा रेडी है। लास्ट में मैंने आपको दिखाया था, इसमें से मैंने कुछ इस्तेमाल कर दिया है और कुछ मैं आज इसमें आ, सारे फ्लावर्स के प्लांट में जो है वो मैं डाल दूँगी। धीरे धीरे करके कुछ ही एक एक हफ्ते में एक एक फर्टिलाइज़र जो है मैं थोड़ी सी डालती जाऊँगी। फ़िलहाल मैं आज डाल रही हूँ ये गोट मैन्योर का और ये बनाना पील फर्टिलाइज़र जो लिक्विड फॉर्म में मैंने बनाया हुआ है। इसको जो है इसको भी मैं पानी में डाल दूँगी, तो नेक्स्ट वीक तक ये भी मेरा रेडी हो जाएगा। तो चलिए यही फर्टिलाइज़र हम डाल देंगे। पहले मैं पोटैश की मात्रा जो रहती है बनाना पील फर्टिलाइज़र उसको थोड़ी सी मैं डाइवर्ट कर लूँगी। इसमें और पानी मुझे ऐड करनी है फ्रेंड्स। हाँ, तो उसके बाद ये वाला नाइट्रोजन की जो बहुत सारा नाइट्रोजन मिलता है तो ये वाला फर्टिलाइज़र भी मैं इसमें मिला ले मिला रही हूँ। तो इन दोनों को मिलाकर मैं आज सारे प्लांट्स में जो है वो मैं दे दूँगी। सारे फ्लावरिंग प्लांट्स पर हमें देना है। ये भी कटिंग्स देखिए कुछ मैंने बचा था इसमें भी लगा लिया है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से लगा लिया है सभी इसमें। और ये गेंदा है, यहाँ पर गेंदे पर भी मैं सारे प्लांट्स जो मेरे गेंदे के हैं वो अच्छे से ग्रो कर रही है, बर्ड्स भी आ रहे हैं, तो उनमें भी सारे मैं इसी का फर्टिलाइज़र जो है मैं यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह सारे गुलदाउदी है मेरा, कैलेंचूज है, अभी देसी वाला kalanchoes भी है, बहुत सारे बर्ड्स उसमें आए हुए हैं फ्रेंड्स। तो सभी के सभी फ्लावर्स प्लांट्स जो है वो सब में मैं आज ये सब डाल रही हूँ। ये देखिए इसको भी मैंने बहुत सारे कटिंग्स लगा लिए दूसरे इसमें, क्योंकि इस फ्लावर्स जो है बहुत जल्दी से इसमें भी आ चुके थे। अभी देखिए कितना अच्छा सा कुछ खिल रहे हैं। और ये सब जो है मैं डाल रही हूँ। इसमें भी जो फ्लावर्स हैं वो कुछ ही खिलने के लिए अभी भी तैयार है फ्रेंड्स। कुछ में बर्ड्स अभी आ रहे हैं इस सब में। तो देखिए थोड़ी सी चेंजेस है इसमें, तीन मिक्स है प्लांट्स तीनों तरह के का।
तो फाइनली मैंने सभी इसमें जो है पानी दे दिए हैं अपने पौधों को फर्टिलाइज़र वाला। और ये देखिए देसी कलंच जो अभी बर्ड्स आ रहे हैं। यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी थोड़ा सा छोटा सा जो कटिंग है मेरा, यहाँ पर भी मेरा रेडी है। तो देखिए तो सारे इसमें मैंने डाल दिए हैं। तो आप भी कुछ इस तरह का जो होममेड फर्टिलाइज़र्स है और घर में किचन में मिलने वाला जो है, वो सब आप यूज़ कर कर सकते हैं। मैं ज़्यादातर वेजिटेबल्स के लिए तो यही सब मैं ग्रो करती हूँ और ये मैंने थोड़ी सी चेंजेस भी किया फ्रेंड्स, नेक्स्ट मैं आपसे शेयर भी करूँगी। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं।